B.Sc. पार्ट थ्री के सभी विद्यार्थियों को आज की इस ऑनलाइन क्लास में मैं Dr. Chandra Prabha आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, हमने हर्डमानिया पढ़ लिया था, हमने ब्रैंकियोस्टोमा पढ़ लिया था और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Ascidian Tadpole Larva। और ये जो लार्वा होता है वो हर्डमानिया में प्रेजेंट होता है। मीन्स हर्डमानिया का जो डेवलपमेंट होता है वो इनडायरेक्ट होता है और इनडायरेक्ट जो डेवलपमेंट होता है it means कि उसमें लार्वल स्टेज प्रेजेंट होती है। ये जो आपको दिख रहा है ये हर्डमानिया का लार्वा है, that is Ascidian Tadpole Larva। हमने पहले भी पढ़ा था हर्डमानिया में दो गोनेड्स प्रेजेंट होते हैं, दो जनद प्रेजेंट होते हैं और जनद जो है वो इसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं। और ये जो जनद होते हैं वो दाएँ और बाएँ दो भागों में ये स्थित होते हैं, दायां जनद और बायां जनद। ये हम इसका डायग्राम देख लेते हैं। इसके जो गोनड होते हैं ये है इसका डायग्राम, एक जनद का डायग्राम, ये लेफ्ट गोनड का है। और इसमें हम देखते हैं कि इसमें मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन दोनों एक ही के अंदर प्रेजेंट हैं और इस अवस्था को हम कहते हैं उभयलिंगी, that is hermaphrodite. Means Herdmania is a hermaphrodite animal, means इस ये उभयलिंगी होता है जिसमें मेल और फीमेल दोनों के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एक ही एनिमल में पाए जाते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कि ये जो गोनड है इसमें बहुत सारी लोब्स प्रेजेंट होते हैं और इन लोब्स में ही ये देख रहे हैं हम, ये बाहर की ओर जो है वो वाला पार्ट ये टेस्टिकुलर पार्ट होता है। जो बाहरी भाग है ये टेस्टिकुलर पार्ट है, यानी मेल वाला पार्ट है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है ये। और इस इसमें ये है स्पर्म डक्ट्यूल जो टेस्टिकुलर पार्ट के अंदर एंटर करती हैं। तो ये बाहरी भाग टेस्टिकुलर पार्ट हो गया और ये जो इसका आंतरिक भाग होता है ये हम देखते हैं यहाँ पर, ये है इसका आंतरिक भाग जो ओवेरियन पार्ट होता है, ओवरी का पार्ट ये होता है। और ये हमें दिख रहा है यहाँ पर, ये है इसकी ओवेरियन डक्ट, ये है ओवेरियन डक्ट। और ये जो आपको डार्क कलर का दिख रहा है ये है इसका ओवेरियन पार्ट। फिर इधर आगे हम देखें तो यहाँ पर ये जो ब्रांचेज हमें, हमने देखी थी अभी, ये जो ब्रांचेज हैं ये स्पर्म डक्ट में ये यहाँ पर खुलती हैं। और ये जो ये वाला पार्ट है ये है इसका ओविडक्ट और ये इसका ओविडक्ट का अपर्चर है, ये स्पर्म डक्ट का ये अपर्चर है। और ये जो दोनों अपर्चर हैं एक सिंगल इस अपर्चर के द्वारा ये एट्रियल कैविटी में खुलते हैं। एट्रियल कैविटी में स्पर्म और ओवम दोनों को रिलीज़ कर दिया जाता है और एट्रियल कैविटी के द्वारा ये स्पर्म और ओवम दोनों बॉडी से बाहर ये रिलीज़ कर दिए जाते हैं। तो इस तरह से इसमें जो फर्टिलाइजेशन होगा स्पर्म और ओवम के बीच, वह फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है। मीन्स ये हर्डमानिया की बॉडी के बाहर ये फर्टिलाइजेशन होता है और वो कहाँ होगा, वो जल में होता है। लेकिन इसमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन नहीं होता। सेल्फ फर्टिलाइजेशन मीन्स एक ही एनिमल के स्पर्म और ओवा में फर्टिलाइजेशन नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि आ, इसकी जो कंडीशन है वो है प्रोटोगाइनस कंडीशन, और इस कंडीशन का मतलब होता है कि इसमें ओवम का डेवलपमेंट पहले हो जाता है, ओवम पहले परिपक्व हो जाते हैं और जो स्पर्म है उनका परिपक्वन बाद में होता है, उनका मैच्योरेशन बाद में होता है। इस इस कारण इसमें सेल्फ फर्टिलाइजेशन नहीं होता, बल्कि दो एनिमल्स के जो स्पर्म और ओवा है उनमें फर्टिलाइजेशन होता है और यह एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन यानी वाटर के अंदर ये होता है। और इस फर्टिलाइजेशन होने के बाद में जाइगोट बनेगा और जैसा हम फर्स्ट ईयर में भी हमने पढ़ा था डेवलपमेंटल बायोलॉजी में, जाइगोट से फिर ये ब्लास्टुला बनता है, गैस्ट्रुला बनता है। तो इस तरह की ये सारी स्टेजेस से गुजरने के बाद इसमें एक लार्वा का निर्माण होता है जिसे हम कहते हैं Ascidian Tadpole Larva. और ये जो लार्वा है, ये जो लार्वा है हम देख रहे हैं या यहाँ डायग्राम में हम देख रहे हैं, ये जो लार्वा है इसके हम बॉडी के दो पार्ट्स में इसकी स्टडी हम करते हैं, एक तो एंटीरियर पार्ट और एक ये है पोस्टीरियर पार्ट। तो जो इसका एंटीरियर पार्ट है उसे हम हेड और ट्रंक में स्टडी करते हैं और जो पोस्टीरियर पार्ट है इसको इसको हम टेल में स्टडी करते हैं, इसकी टेल होती है। तो हम इसके एंटीरियर पार्ट में देखते हैं, ये इसका है एंटीरियर पार्ट। इसके एंटीरियर पार्ट में हम देखते हैं कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स यहाँ प्रेजेंट हैं। तो ये जो इसका एंटीरियर पार्ट है यहाँ इसमें है, ये इसके पेपिला प्रेजेंट हैं जिन्हें हम एडेसिव पेपिला कहते हैं। मींस ये जो पेपिला हैं ये इस लार्वा को सबस्ट्रेटम से चिपकने में मदद करते हैं, सबस्ट्रेटम किसी सतह से चिपकने में मदद करते हैं, जहाँ से चिपकने के बाद इसमें मेटामॉर्फोसिस होता है।
और इसकी हम एलिमेंट्री कैनाल को देखें तो यह एलिमेंट्री कैनाल यहाँ ये प्रेजेंट है और यह ओरल साइफन है और ओरल साइफन से आगे फिर इसकी बकल कैविटी होती है और ये इसका स्टमक है यहाँ पर, ये इसका स्टमक है, ये डाइजेस्टिव ट्यूब यानी इंटेस्टाइन प्रेजेंट है और ये इसका फेरिंग्स है। यहाँ पर फेरिंग्स में ये आपको छिद्र दिख रहे हैं जिन्हें हम गिल स्लिट्स कहते हैं। और ये इसकी एंडोस्टाइल है। एंडोस्टाइल हमने पहले भी पढ़ी थी कि ये जो एंडोस्टाइल है ये थायराइड ग्लैंड के ये होमोलोगस होती है। तो ये जो इसकी इंटेस्टाइन है ये एट्रियल कैविटी में इसकी ओपनिंग हो रही है और एट्रियल कैविटी में ये एट्रियोपोर के द्वारा जो इजेशन होता है अनडाइजेस्टेड फूड का उसको बाहर निकाल दिया जाता है। तो इस तरह से ये इसका इंटीरियर पार्ट है और ये है इधर इसके Ascidian Tadpole Larva का ये है पोस्टीरियर पार्ट। तो इसकी पोस्टीरियर पार्ट में होती है टेल। तो जो इसकी टेल होती है वो इसका मेन लोकोमोटरी ऑर्गन होता है। इसका मुख्य जो चलन अंग है जिसके द्वारा ये लोकोमोशन करता है तो वो टेल होती है। और जो इसकी टेल होती है वो फिन के द्वारा कवर्ड रहती है। ये है इसकी टेल और ये जो टेल है ये इसमें फिन इसमें प्रेजेंट है, जैसा फिशेस में होता है फिन वैसे ही इस लार्वा में भी ये फिन प्रेजेंट होता है। ये है इसका फिन। तो टेल में हम देखते हैं ये डोर्सल साइड में ये प्रेजेंट है न्यूरल ट्यूब और ये इसकी प्रेजेंट है नोटोकॉर्ड। ये है न्यूरल ट्यूब। और इसके हम नर्वस सिस्टम में देखें तो जो एंटीरियर साइड है उसमें प्रेजेंट होता है ब्रेन वेसिकल या फिर उसे हम सेंस वेसिकल भी कह सकते हैं। तो ये जो ब्रेन वेसिकल है ये इसके नर्वस सिस्टम में आता है और ब्रेन वेसिकल से पीछे इसकी प्रेजेंट होते हैं गैंग्लियन प्रेजेंट होते हैं और mass of nerve cell present होते हैं और नर्व कॉर्ड प्रेजेंट होती है। ये इसमें प्रेजेंट होती है ऑसेलस और आई जो इसका सेंसिटिव ऑर्गन का कार्य करती है और इसमें ऑटोसिस्ट भी प्रेजेंट होता है। अब हम देखते हैं कि ये जो Ascidian Tadpole Larva है उसके हैबिट्स एंड हैबिटेट। तो जो हैचिंग के बाद ये जो लार्वा है वो स्टार्टिंग में फोटो पॉजिटिव होता है और geo negative. Photo positive means light loving, जो लाइट की ओर जाए, और जियो नेगेटिव मीन्स जो धरती से दूर जाए, मीन्स लाइट की ओर जाए। लेकिन थोड़ी देर ये फ्री स्विमिंग करने के बाद ये जो लार्वा है वो जियो पॉजिटिव और फोटो नेगेटिव हो जाता है और मीन्स ये धरती की ओर जाएगा और किसी सबस्ट्रेटम से ये अपने आप को चिपका लेता है। और किसकी हेल्प से चिपकाएगा ये? ये पेपिला की हेल्प से, इन पेपिला की हेल्प से ये अपने आप को किसी सबस्ट्रेटम से ये चिपका लेता है जहाँ पर इसका मेटामॉर्फोसिस स्टार्ट होता है। और ये जो मेटामॉर्फोसिस है इसे हम रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट मेटामॉर्फोसिस है जो आपसे एग्जामिनेशन में भी पूछा जा सकता है। Ascidian Tadpole Larva जो इटसेल्फ है वो इम्पोर्टेंट है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे पूछा जा सकता है। तो जो रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस है वो इसका एक स्पेसिफिक मेटामॉर्फोसिस है, जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे और आज के लिए इतना काफ़ी है। तो बच्चों आप इसको पढ़ें और समझें। Thank you.